हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? आइए हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat पे आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं गणित कक्षा चार की कार्यपुस्तिका के अंतर्गत कार्यपत्रक एक को हल करना। तो आज की क्लास में हम कार्यपत्रक एक को हल करना सीखेंगे। आइए शुरू करते हैं। कार्यपत्रक एक जो पेज नंबर एक पर है। विद्यार्थी का नाम, यहाँ पर सभी विद्यार्थी अपना अपना नाम लिखेंगे। दिनांक, यहाँ पे सभी विद्यार्थी आज की दिनांक लिखेंगे। इस कार्यपत्रक एक के अंतर्गत अधिगम क्षेत्र है संख्या ज्ञान की समझ और इसी के अंतर्गत अधिगम बिंदु है संख्याओं को पहचान कर उनको सही क्रम में लगाना। तो बच्चों, आज की क्लास में हम संख्याओं को पहचान कर उनको सही क्रम में लगाना, इसके बारे में समझेंगे, इसके बारे में सीखेंगे। सवाल नंबर एक, नीचे दी गई किताबों को सही क्रम में अलमारी में जमाइए। नीचे कुछ किताबें दे रखी हैं ये वाली, इन किताबों को सही क्रम में इस अलमारी में जमानी है। तो बच्चों, हमें क्या ध्यान रखना है? हमें क्रम का ध्यान रखना है। अब यहाँ देखिए अलमारी में ये पहली किताब जमी हुई है एक हज़ार नौ सौ एक, ये इस नंबर वाली किताब इस खाने में जमी हुई है। फिर अगले खाने में एक हज़ार नौ सौ दो, फिर इसके अगले वाले खाने में कौन सी आएगी? एक हज़ार नौ सौ तीन वाली। अब इसमें देखेंगे एक हज़ार नौ सौ तीन वाली कहाँ पे है? ये देखिए एक हज़ार नौ सौ तीन वाली, ये हम कहाँ जमा देंगे? यहाँ पे एक हज़ार नौ सौ तीन, एक हज़ार नौ सौ तीन वाली किताब, इस किताब को हम कहाँ जमाएंगे? यहाँ पे एक हज़ार नौ सौ तीन। फिर अगले खाने में कौन सी है? एक हज़ार नौ सौ चार। फिर अगले खाने में कौन सी आएगी? एक हज़ार नौ सौ पाँच। हम देखेंगे एक हज़ार नौ सौ पाँच वाली कहाँ है? ये देखिए एक हज़ार नौ सौ पाँच वाली हम यहाँ जमा देंगे एक हज़ार नौ सौ पाँच, ये किताब हम यहाँ जमा देंगे। इसके बाद में अगली किताब कौन सी होगी? एक हज़ार नौ सौ छः। देखेंगे कहाँ पे है, ये देखिए एक हज़ार नौ सौ छः वाली, ये वाली भी जमा देंगे हम एक हज़ार नौ सौ छः, ये वाली किताब हम इस खाने में जमा देंगे। फिर इससे अगली कौन सी है? एक हज़ार नौ सौ सात जमी हुई है। फिर अगले खाने में कौन सी आएगी? एक हज़ार नौ सौ आठ, देखेंगे कहाँ है ये वाली एक हज़ार नौ सौ आठ, ये भी हम जमा देंगे यहाँ पे। एक हज़ार नौ सौ आठ वाली किताब हम यहाँ पे जमा देंगे। फिर आगे देखिए एक हज़ार नौ सौ नौ, फिर आगे जाएंगे एक हज़ार नौ सौ दस वाली आएगी। देखेंगे कहाँ पे, ये देखिए एक हज़ार नौ सौ दस, इसको हम यहाँ जमा देंगे एक हज़ार नौ सौ दस। फिर आगे एक हज़ार नौ सौ ग्यारह, फिर आगे आएगी एक हज़ार नौ सौ बारह, देखेंगे एक हज़ार नौ सौ बारह, ये हम यहाँ जमा देंगे एक हज़ार नौ सौ बारह। फिर आगे आएगी एक हज़ार नौ सौ तेरह, ये वाली किताब एक हज़ार नौ सौ तेरह, एक हज़ार नौ सौ तेरह। फिर आगे देखिए एक हज़ार नौ सौ चौदह, फिर आगे आएगी एक हज़ार नौ सौ पंद्रह, कहाँ पे देखिए एक हज़ार नौ सौ पंद्रह, ये वाली जमा देंगे हम एक हज़ार नौ सौ पंद्रह। फिर आगे एक हज़ार नौ सौ सोलह, ये वाली एक हज़ार नौ सौ सोलह, एक हज़ार नौ सौ सोलह। फिर आगे एक हज़ार नौ सौ सत्रह, फिर आगे आएगी एक हज़ार नौ सौ अठारह, एक हज़ार नौ सौ अठारह ये वाली एक हज़ार नौ सौ अठारह। फिर आगे आएगी एक हज़ार नौ सौ उन्नीस, फिर आगे एक हज़ार नौ सौ बीस, ये देखिए यहाँ पे एक हज़ार नौ सौ बीस, ये यहाँ जमा देंगे एक हज़ार नौ सौ बीस। फिर एक हज़ार नौ सौ इक्कीस, फिर आगे एक हज़ार नौ सौ बाईस, ये वाली एक हज़ार नौ सौ बाईस। फिर आगे एक हज़ार नौ सौ तेईस, ये वाली एक हज़ार नौ सौ तेईस। फिर इसके बाद में एक हज़ार नौ सौ चौबीस, एक हज़ार नौ सौ पच्चीस ये आएगी एक हज़ार नौ सौ पच्चीस ये वाली एक हज़ार नौ सौ पच्चीस। फिर आगे आएगी एक हज़ार नौ सौ छब्बीस, ये वाली एक हज़ार नौ सौ छब्बीस। फिर आगे आ गई एक हज़ार नौ सौ सत्ताईस। इस प्रकार से हमने किताबों को जमाया सही क्रम में एक हज़ार नौ सौ एक से एक हज़ार नौ सौ सत्ताईस तक इस खाने में ये सारी किताबें हमने जमा दी। इस प्रकार से हम अलमारी में सही क्रम से किताबों को जमा सकते हैं। आप भी इस प्रकार से किताबों को जमा करके इनका अभ्यास कीजिए, किताबों को क्रम से जमाना सीखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसी का अगला सवाल।
बच्चों, ये है इसका अगला सवाल नंबर दूसरा। रिक्त स्थानों में आने वाली संख्याएं लिखिए। अब यहाँ पे जो छह सवाल दे रखे हैं, हर सवाल के अंदर ये जो रिक्त स्थान है उनमें कौन सी संख्या आएगी वह संख्या हमें लिखनी है, ये हमें ध्यान से लिखनी होगी। अब यहाँ देखिए सवाल नंबर दूसरे का पहला, यहाँ पे रिक्त स्थान है और यहाँ अगली संख्या है दो हज़ार आठ सौ इक्कीस, फिर रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, फिर दो हज़ार आठ सौ चौबीस, फिर रिक्त स्थान। अब यहाँ रिक्त स्थानों में हमें संख्याएं लिखनी है। अब यहाँ इससे पहले इसकी अगली संख्या आएगी दो हज़ार आठ सौ इक्कीस से पहले वाली संख्या कौन सी होगी? दो हज़ार आठ सौ बीस। तो हम यहाँ लिखेंगे दो हज़ार आठ सौ बीस, दो हज़ार आठ सौ बीस ये हमने यहाँ लिख दिया। फिर दो हज़ार आठ सौ इक्कीस, फिर यहाँ आएगी दो हज़ार आठ सौ बाईस, दो हज़ार आठ सौ बाईस, फिर अगली दो हज़ार आठ सौ तेईस, दो हज़ार आठ सौ तेईस, फिर आगे दो हज़ार आठ सौ चौबीस, आगे आएगी दो हज़ार आठ सौ पच्चीस, दो हज़ार आठ सौ पच्चीस। इस प्रकार से हमने पहले वाले में संख्याएं लिखी। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर दूसरे का दूसरा, एक हज़ार पाँच सौ सत्तावन, फिर रिक्त स्थान, एक हज़ार पाँच सौ उनसठ, फिर रिक्त स्थान, फिर रिक्त स्थान, एक हज़ार पाँच सौ बासठ। अब हम यहाँ संख्या लिखेंगे एक हज़ार पाँच सौ सत्तावन के बाद में क्या आएगी? एक हज़ार पाँच सौ अट्ठावन, फिर एक हज़ार पाँच सौ उनसाठ, एक हज़ार पाँच सौ साठ, एक हज़ार पाँच सौ साठ, फिर आगे एक हज़ार पाँच सौ इकसठ, एक हज़ार पाँच सौ इकसठ, फिर एक हज़ार पाँच सौ बासठ हो गई। इस प्रकार से हमने ये वाली भी हमने रिक्त स्थानों में संख्याएं लिख दी। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर तीन, तीन हज़ार सात सौ अस्सी, तीन हज़ार सात सौ उन्यासी, फिर रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, तीन हज़ार सात सौ पिचहत्तर। अब यहाँ देखिए इससे कम वाली पिछली संख्या है तीन हज़ार सात सौ अस्सी से एक कम तीन हज़ार सात सौ उन्यासी, तो हमें यह कम कम करके संख्याएं भरनी होगी, ये ध्यान रखना है। अब हम तीन हज़ार सात सौ अस्सी, फिर इसके बाद तीन हज़ार सात सौ उन्यासी, फिर इससे पहले क्या आएगी तीन हज़ार सात सौ अठहत्तर, तीन हज़ार सात सौ अठहत्तर। इससे कम क्या होगी एक? तीन हज़ार सात सौ सतहत्तर, तीन हज़ार सात सौ सतहत्तर। फिर इससे कम तीन हज़ार सात सौ छिहत्तर, तीन हज़ार सात सौ छिहत्तर और इसके बाद में तीन हज़ार सात सौ पिचहत्तर। यानी ये घटते क्रम में है। ये हमें ध्यान रखना होगा कि यहाँ पे बढ़ते क्रम में थी और इस वाले सवाल में घटते क्रम में है, तो अब संख्या को हमें घटते क्रम में भरना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर दूसरे का चौथा संख्या है चार हजार नौ सौ नवासी, रिक्त स्थान चार हजार नौ सौ इक्यानवे, रिक्त स्थान रिक्त स्थान चार हजार नौ सौ चौरानवे। यहाँ बढ़ते क्रम में है, तब हमें यहाँ पे चार हजार नौ सौ नवासी के बाद में कितना आएगा? चार हजार नौ सौ नब्बे। तो हम यहाँ लिखेंगे चार हजार नौ सौ नब्बे। फिर इसके बाद में चार हजार नौ सौ इक्यानवे, अगली संख्या होगी चार हजार नौ सौ बानवे। तो हम यहाँ लिखेंगे चार हजार नौ सौ बानवे। फिर अगली क्या आएगी? चार हजार नौ सौ तिरानवे, चार हजार नौ सौ तिरानवे। फिर अगली संख्या हो गई चार हजार नौ सौ चौरानवे। तो इस प्रकार से हमने ये वाला सवाल भी कर लिया। चलिए आगे आप आगे बढ़ते हैं। दूसरे का सवाल नंबर पाँच, रिक्त स्थान छः हजार सात सौ सत्तर, रिक्त स्थान छः हजार सात सौ बहत्तर, रिक्त स्थान छः हजार सात सौ चौहत्तर। यहाँ बढ़ते क्रम में, तो अब इससे पहले क्या होगी बताओ? छः हजार सात सौ सत्तर से पहले छः हजार सात सौ उनसत्तर, छः हजार सात सौ उनहत्तर, फिर छः हजार सात सौ सत्तर, फिर छः हजार सात सौ इकहत्तर, छः हजार सात सौ इकहत्तर, फिर छः हजार सात सौ बहत्तर, फिर आगे आएगी छः हजार सात सौ तिहत्तर, छः हजार सात सौ तिहत्तर, फिर आगे छः हजार सात सौ चौहत्तर। चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर दूसरे का छठा, पाँच हजार चार सौ अड़तीस, पाँच हजार चार सौ सैंतीस, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान पाँच हजार चार सौ तैंतीस। अब यहाँ देखिए घटते क्रम में है, तो अब हमें एक एक कम करके संख्याओं को लिखना है। पाँच हजार चार सौ अड़तीस से एक कम किया पाँच हजार चार सौ सैंतीस, इससे पहले पाँच हजार चार सौ छत्तीस होगा, तो हम यहाँ लिखेंगे पाँच हजार चार सौ छत्तीस, फिर इससे एक कम पाँच हजार चार सौ पैंतीस, पाँच हजार चार सौ पैंतीस, फिर इससे कम पाँच हजार चार सौ चौंतीस, फिर इससे कम पाँच हजार चार सौ तैंतीस। तो ये वाला हमने सवाल नंबर दूसरा भी हल किया, रिक्त स्थानों में आने वाली संख्याओं को लिखा। आप भी इस प्रकार से संख्याओं को बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में जिस भी क्रम में हो उस प्रकार से संख्याओं को लिखने का अभ्यास जरूर कीजिए।
तो बच्चों, आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। यदि आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब channel online classes by S L को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए। आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक मित्रों, दोस्तों तक शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो, नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.